सल्मान खान के धमाकेदार शो बिग बॉस सोला ने लोगों का दिल जीतने में कोई कमी नहीं छोड़ी। लेकिन बिग बॉस सोला के घर का हाल ऐसा हो गया है कि खुद अब्दू रोजिक भी अपने आसों को नहीं रोप पाए। वो वाश्रूम में जाकर फूट फूट कर रोए थे। इस बात का खुलासा खुद अब्दू रोजिक ने बातचीत के दौरान किया। अब्दू रोजिक इस बात को लेकर बिग बॉस सोला के फैन पेज ने भी ट्वीट किया है जिसमें पेज की ओर से बताया गया कि अब्दू रोजिक वाश्रूम में आसों बहार रहे थे। अब्दू रोजिक को लेकर बिग बॉस सोला के फैन पेज ने लिखा। अब्दू रोजिक ने कहा था कि वो ये नहीं समझ पा रहे हैं कि कौन उनका अच्छा दोस्त है और कौन नहीं। अब्दू ने इस बात का भी खुलासा किया था कि वो बिग बॉस सोला के घर में जाकर रोए थे। इसरे यूजर ने अब्दू को सांथवना देते हुए लिखा, अब्दू आप रोना नहीं, खुश रहो और बाकियों की चिंता मत करो। इसके अलावा एक और यूजर ने लिखा, साजट एक्स्प्लेंड तो हिम वेरी राइटली, नोबड़ी केर्स फो यू, अब्दू क्राइग मेक्स मी मेल्ट, केनाट इवन इमाजन हिस फेस वाइल क्राइग। बतादे कि अब्दूरोजिक को बिग बॉस 16 में शिफ्ट थाकरे के साथ भी खूब देखा जाता है, दोनों रूमेट्स तो हैं ही, साथी बैट पार्टनर भी हैं, अब्दूरोजिक का साजट खान के साथ भी काफी आरा ना है, बतादे कि अब्दू शो में हर किसी के जिसके हिसाब से दर्शकों ने सबसे जादा पसंद अब्दू को किया है। खैर देखने माली बात अब ये होगी कि अब्दू इस शो में कितने दिनों तक टिक पाते हैं। विसे आपको बिग बॉज 16 में अब्दू का गेम कैसा लग रहा है। हमें कमेंट करके जरूर बताएं और बिग बॉज 16 से जुड़ी खबरों को जानने के लिए बने रहे हमारे साथ।